देखो, वैसे तो जब क्लब फुटबॉल बंद हो जाती है तो अगले दो महीने ना बड़े दुखदाई बीतते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको जून जुलाई में सिर्फ और सिर्फ ट्रांसफर रूमर सुनने को मिलते हैं। लेकिन साल 2024 में आपको जून जुलाई में बिल्कुल बोर नहीं होना पड़ेगा और यहाँ पर पूरा जून और जुलाई आप हमारे साथ एंजॉय कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है जो कि हमारे क्रिकेट के चैनल क्रिकबेट पे आप हमारे साथ एंजॉय कर सकते हो। और यहाँ पर कोपा अमेरिका और euro 2024 की पूरी वॉच अलोंग और पूरी पूरी आपकी अपडेट यहाँ पर आपको वन MUFC के ऊपर मिलने वाली है। तो video में आगे बढ़ने से पहले दरख्वास्त करूँगा मैं कि आप इस video को शुरू होते ही लाइक कर दो, क्योंकि इस video में हम प्रिडिक्ट करने वाले हैं कि कौन जीतेगा यहाँ पर euro 2024 का खिताब, यहाँ पर कौन मारेगा सबसे ज्यादा गोल और कौन सी टीम हमें सबसे ज्यादा निराश करके जाने वाली है। और उसी के साथ यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। तो चलो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम मैं पहले आपको जो 24 टीमें हैं इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने वाली उनसे इंट्रोड्यूस करा देता हूं और यहां पर क्या फॉर्मेट है वो आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। तो ये रही भाई आपकी 24 टीमें, जहां पर आपके ग्रुप ए में है Germany, Scotland, Hungary and Switzerland, और उसके बाद यहां पर आपकी ग्रुप बी में है Spain, Croatia, Italy, Albania. Then group C में आपकी slovenia, denmark, serbia और England. ग्रुप डी में Netherlands, Austria, France and Poland. Group E में आपकी belgium, slovakia, रोमानिया, ukraine और ग्रुप एफ में आपकी turkey, georgia और portugal एंड चेक रिपब्लिक। तो हम सबको पता है भाई यहाँ पर सारी निगाहें जो है वो वर्ल्ड की बेस्ट टीम्स पे बनी हुई है, जैसे कि आपकी England हो गई, france हो गई, germany होस्ट नेशन है तो germany के ऊपर सारी सबकी निगाहें हैं। france क्या करेगी इस साल में किलियन mbappe के साथ वो देखना है, spain क्या करेगी, portugal क्या करेगी भाई, क्या ये ronaldo का आखिरी इंटरनेशनल इवेंट होने वाला है या फिर वो इस इवेंट के बाद भी साल 2026 में होने वाले आपके फीफा वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट करेंगे और यहां पर अपनी जो अधूरी ड्रीम उनकी है उसको पूरा करने का एक और बार ट्राई करेंगे। तो देखो फॉर्मेट बड़ा सिंपल है, यहाँ पर आपके जो छह ग्रुप हैं उसमें आपकी जो टॉप टू टीम फिनिश करेंगी वो डायरेक्टली क्वालिफाई करके जाएंगी आपके अगले राउंड के लिए, Round of 16 के लिए। और यहाँ पर जो चार टीमें एक्स्ट्रा क्वालिफाई करेंगी, क्योंकि आपके छह ग्रुप हैं, छह ग्रुप में से टॉप टू टीम मतलब होगी बारह, अब सोलह टीम क्वालिफाई करेंगी। तो यहाँ पर जो च-, जो छह ग्रुप हैं उनमें से जो बेस्ट टीम होंगी थर्ड पोजीशन पे फिनिश करने वाली चार, वो क्वालिफाई करके जाएंगी आपके Round of 16 के लिए। तो यहां पर prediction शुरू करते हैं। मैं अपनी prediction क्या है इन सारे ग्रुप्स की वो आपको बताता हूं, फिर हम अगले राउंड पे जाएंगे। तो यहां पर देखो ग्रुप ए से बड़ा सिंपल है, मेरे हिसाब से germany ग्रुप टॉप करेगी because they are the firm favourite team and obvious सी बात है उनके प्लेयर्स अभी फॉर्म में भी चल रहे हैं, प्लस यहां पर होस्ट नेशन है तो होस्ट नेशन का थोड़ा एडवांटेज भी मिलेगा। उसके बाद मेरे ख्याल में सेकंड नंबर पर switzerland काफी स्ट्रांग है तो सेकंड नंबर पे फिनिश करेगी आपके switzerland. देन मेरे हिसाब से थर्ड नंबर पे scotland की टीम के पास ज्यादा ऑप्शंस हैं तो Scotland third and then Hungary fourth. उसके बाद यहां पर आपकी ग्रुप बी में यहां पर फिनिश करेगी आपकी मेरे हिसाब से I feel कि लेट्स गिव इट italy मेरे हिसाब से। I would give it I would give the first position to Italy then second position में मेरे हिसाब से croatia एंड spain. देखो यार क्वालिटी बहुत है, प्लीज स्पेनिश फैंस मुझे गाली मत देना, लेकिन क्योंकि ये मेरा prediction है, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर spain के पास वो डायनामिज्म है जो कि यहाँ पर croatia से बेटर वो प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि हमने वर्ल्ड कप में भी देख रखा है, हमने यूरोज में भी देख रखा है, अच्छा खेलते हैं, पोजीशन रखते हैं, लेकिन गोल वोल स्कोर नहीं कर पाते। तो यार ऐसी बोरिंग फुटबॉल देखने का मेरा तो कोई मतलब इरादा नहीं है और मुझे लगता भी नहीं कि ऐसी फुटबॉल खेलकर आप क्वालिफाई कर पाओगे अगले राउंड के लिए। तो यहाँ पर spain होगी वो टीम जो कि यहाँ पर क्वालिफाई करेगी, आपकी मतलब थर्ड पोजीशन में फिनिश करेगी ग्रुप बी से। देन आपके ग्रुप सी में मेरे हिसाब से England will finish on first position. बहुत क्वालिटी england स्क्वाड पे आप, आपको पता है भाई, जूड बेलिंगम, डेक्लन राइस एंड आपके कोबी मेनो भी आ चुके हैं। Although I am not comparing Kobbie Mainoo, but आपके पास यहाँ पर और ऑप्शन है फ्रंट फिल फोडेन भाई क्या फॉर्म चल रही है बंदे की, तो वो खिलाड़ी हो गया। फिर आप प्लस आपके पास हैरी केन होंगे, बायर्न के साथ ट्रॉफी भले ही नहीं जीती हो लेकिन गोल्स बहुत स्कोर किए हैं। डिफेंस में भी उनके पास यहाँ पर जॉन स्टोन्स है, हैरी मैगवायर का ये सीजन काफी सही रहा है, काइल वॉकर भी डिसेंट रहे हैं। एंड ऑब्वियसली बात है यहाँ पर आपके पास ट्रेंट आर्नल्ड और लूक शॉ जैसे खिलाड़ियों की भी अवेलेबिलिटी है। देन मेरे हिसाब से सेकंड पोजीशन में फिनिश करेगी यहाँ पर आपकी denmark की टीम। denmark की टीम के पास क्वालिटी जबरदस्त है एंड मेरे हिसाब से सेकंड पोजीशन पे फिनिश करके वो क्वालिफाई करके जाएंगे आपके अगले राउंड के लिए। थर्ड पे फिनिश करेगी मेरे हिसाब से Serbia and then Slovenia. Then group D, देखो यार ये ग्रुप ना बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि यहाँ पर austria भी काफी अच्छी टीम है, यहाँ पर आपकी netherlands भी काफी अच्छी टीम है, देन आपकी poland भी काफी अच्छी टीम है। ऑब्वियस ही बात है फर्म फेवरेट इस कंपटीशन के france है, तो france फिनिश करेंगे फर्स्ट पोजीशन पे। uh, मेरे हिसाब से netherlands की टीम सेकंड बेस्ट टीम है इस ग्रुप की एंड netherlands काफी अंडररेटेड टीम भी है, अंडरडॉग स्टोरी आपको देखने को मिल सकती है netherlands के एंड से। एंड देन उसके बाद मैं प्रिडिक्ट कर रहा हूं austria, रैल्फ रेनी की austria इस वक्त पे बहुत ही शानदार फुटबॉल खेल रही है। poland भी डिसेंट टीम है लेकिन मेरे हिसाब से poland नहीं कर पाएगी वो काम जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। लेवेंडोस्की की टीम उतनी कारगर साबित नहीं होती है बड़े कॉम्पिटिशन्स में। देन उसके बाद ग्रुप ई में ऑब्वियस ही बात है आपके पास belgium है। belgium की टीम इस वक्त पे काफी अच्छी फुटबॉल खेल रही है, अच्छे गोल स्कोरिंग फॉर्म में भी है, यंग टीम है काफी ज्यादा। अभी आपने देखा है डोकू वगैरह थ्रू द रैंक्स आ रहे हैं, परफॉर्मेंस अच्छी रही है। लुकाकू का भी इंटरनेशनल लेवल पे परफॉर्मेंस डिसेंट रहा है। केडीबी के लिए ये जो टूर्नामेंट है वो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। देन मेरे हिसाब से सेकंड पे फिनिश करेगी यहाँ पर आपकी ukraine की टीम या फिर आपकी slovakia की टीम। तो मैं यहाँ पर ukraine को प्रेडिक्ट कर रहा हूं सेकंड पोजीशन पे, एंड देन आपकी Slovakia and then Romania and then जिस ग्रुप पे सारे फुटबॉलिंग वर्ल्ड की निगाहें होंगी कि भाई इस साल portugal की ये गोल्डन जनरेशन आपके रॉबर्टो मार्टिनेज के साथ क्या करने वाली, क्योंकि रॉबर्टो मार्टिनेज ही वो मैनेजर थे जिन्होंने belgium की पूरी गोल्डन जनरेशन बर्बाद कर दी, कोई ट्रॉफी नहीं जीती। वर्ल्ड रैंकिंग में नंबर वन बैठने का कोई फायदा नहीं होता अगर आपके पास ट्रॉफी कैबिनेट में दिखाने के पास कुछ ना हो। वही हाल है यहाँ पे आपकी portugal का भी।
सेम मैनेजर अपॉइंट किया है। वर्ल्ड कप 2022 में हम सबने देखा था कि भाई किस तरीके से दिल टूटा था हमारा, और यहाँ पर आपकी portugal मोरक्को के अगेंस्ट हारकर किस तरीके से बेइज्जत होकर बाहर चली गई थी। अब देखो मेरे हिसाब से यहाँ पर portugal फेवरेट है यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन में फिनिश करने की। They are an excellent team, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर मैं स्क्वाड डेप्थ के हिसाब से बात करूं तो यहाँ पर england, france और portugal की टीम के पास सबसे बेहतरीन स्क्वाड डेप्थ है इतने इतने सारे कंट्रीज के बीच में। देन मेरे हिसाब से सेकंड पोजीशन में फिनिश करने वाली टीम बनेगी I feel check Republic, and then उसके बाद turkey एंड then georgia. अब यहाँ पर जो हमें थर्ड पोजीशन में फिनिश की हुई टीम है छह, उनमें से हमें चार टीमें सिलेक्ट करनी है। मेरे हिसाब से spain क्वालिफाई करेगी डेफिनेटली, उसके बाद मेरे हिसाब से यहाँ पर serbia क्वालिफाई करके जाएगी अगले राउंड के लिए। I am also expecting Austria to qualify and then जो चौथी टीम मेरे हिसाब से है slovakia, turkey और scotland में, मेरे मेरे हिसाब से scotland के पास अच्छा मौका है यहाँ पर फिनिश करने का क्वालिफाइंग पोजीशन में, एंड देन उसके बाद turkey एंड देन उसके बाद slovakia. तो ये मेरे ग्रुप स्टेज के prediction है। ये मेरी होंगी 16 टीमें जो कि क्वालिफाई करके जाएंगी आपके अगले राउंड के लिए। अब देखो Round of 16 के फिक्सचर्स आपके सामने हैं। germany बनाम denmark, switzerland बनाम croatia, italy बनाम scotland, england बनाम austria, portugal बनाम serbia, netherlands बनाम ukraine, Belgium versus Spain. I think this could be the game of the tournament इस राउंड में यहां पर, and then France versus check Republic. अब देखो आपको लग रहा होगा कि सितारे क्यों बने हुए हैं, तो यहां पर सितारे डिफाइन कर रहे हैं कि कौन सी टीम ने कितने बार यूरोस की चैंपियनशिप जीती है। germany 3 बार, denmark 1 बार, switzerland और croatia में कोई नहीं जीता, italy 2 बार, देन england ने एक भी बार नहीं जीती है। वो euro 2020 के फाइनल में पहुंचे थे लेकिन italy के अगेंस्ट हार गए थे पेनल्टी शूटआउट में। देन portugal ने 2016 वाला फाइनल जीता था against France, against all the odds. आपके ronaldo इंजर्ड हो गए थे। देन netherlands भी एक बार जीती है, इकलौती उनकी इंटरनेशनल करियर की ट्रॉफी ही यही है euro की। और उसके बाद belgium ने कुछ नहीं जीता है। spain यहाँ पर 3 बार जीत चुकी है, france यहाँ पर 2 बार और चेक रिपब्लिक 1 बार। germany denmark में मेरे हिसाब से germany क्वालिफाई करके जाएगी। switzerland croatia में I feel Croatia have got an upper hand over Switzerland in terms of quality, in terms of experience, तो मैं croatia को प्रेफर करूंगा। italy scotland में ऑब्वियस बात भाई italy क्वालिफाई कर जाएगी, इसमें तो ज्यादा सोचने की बात है ही नहीं। england austria में देखो england चाहे ट्रॉफी भले, भले ही ना जीते लेकिन सेमीफाइनल तक तो सफर पूरा कर ही लेते हैं, क्वार्टर सेमीज तक तो मैं उनको एक्सपेक्ट कर ही रहा हूं, तो england मैं यहां से प्रेफर करूंगा। portugal serbia में आपको पता है भाई portugal serbia का जो चल रहा था वर्ल्ड कप क्वालिफायर के टाइम पर भी सीन हुआ था, काफी गहमा गहमी का माहौल था, बट portugal की टीम के पास क्वालिटी बहुत है एंड आई फील अगर पोटेंशियल पे खेलेंगे तो जीत भी सकते हैं ये टूर्नामेंट भी और डेफिनेटली ये राउंड भी। मैं तो portugal को यहां से प्रेफर करूंगा। netherlands ukraine में आई एम प्रेफरिंग netherlands भी। देखो यार मैं 2010 से netherlands का सपोर्टर हूं, Portugal I support because of Ronaldo, but मैं थ्रू एंड थ्रू बिल्कुल प्रॉपर डच सपोर्टर हूं। देन belgium spain में I am preferring देखो ये दो वो टीमें हैं जो कि अगर आप देखोगे एकोलेट्स के मामले में spain का पलड़ा भारी है, लेकिन 2014 के बाद से, बल्कि 2012 के यूरोस के बाद से spain नेशनल टीम का परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा एवरेज रहा है। belgium यहाँ पर पोटेंशियल बहुत होल्ड करती है लेकिन फाइनल्स तक नहीं पहुंच पाते हैं। तो इन दोनों टीमों में सिलेक्ट कर पाना थोड़ा मुश्किल है, but I would like to go with Spain क्योंकि इनके पास स्क्वाड डेप्थ काफी अच्छी है, इनके पास क्वालिटी भी है एंड होपफुली यहाँ पर spain इस साल हमें कुछ अच्छा प्रोडक्ट लॉन्च करके और आपके टूर्नामेंट में अच्छी परफॉर्मेंस डिलीवर करके दे पाएगी। france और चेक, चेक रिपब्लिक में तो यार कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, यहाँ पर france फर्म फेवरेट है यहाँ पर इस कंपटीशन की। आप चाहे जितनी भी टीमों को सपोर्ट कर रहे हो, लेकिन मेरे हिसाब से france बनेगी वो टीम जो यहाँ से क्वालिफाई करके अगले, अगले राउंड में जाएगी। Then germany versus italy, भाई साहब ये हैवी वेट्स के हैं ये सारे मैचेस जो आप देख रहे हो, Germany, Italy, Portugal, Netherlands, Spain, France, England, Croatia. देखो सारे जो <laughs> मैचेस हैं बहुत ही वेल बैलेंस्ड हैं। अगर आप देखोगे italy लास्ट टाइम की डिफेंडिंग चैंपियन है तो ऑब्वियस ही बात है वो यहाँ पर कॉन्फिडेंस लेकर आ रहे होंगे। वर्ल्ड कप में मिस कर गए तो ठीक कोई बात नहीं, बट यूरोज उनके आप बोलोगे अभी जो एक पलड़ा होता है उसमें उनका पलड़ा भारी है, उस, उस कैटेगरी में they are one of the heavy weights. But यहाँ पर मेरे हिसाब से germany नागल्समैन के अंडर काफी डायनामिक टीम बन के निकल रही है and sorry to say but मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर italy germany की इस टीम को हरा पाएगी। I am going with Germany and यहाँ पर सेमीफाइनल की पहली टीम जो बनेगी एंटर करने वाली वो germany बनेगी। portugal netherlands में देखो यार अब ये दोनों टीमें मेरी फेवरेट है, ऑल्दो मैं ज्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्टर netherlands का हूं, बट मेरे हिसाब से netherlands के पास वो स्क्वाड डेप्थ नहीं है एंड डेफिनेटली अगर मैं देखूं क्वालिटी के अगर मामले में बात की जाएगी यहाँ पर तो portugal के पास ज्यादा क्वालिटी, अगर आप रूबेन डियास की बात करोगे, पेपे की बात करोगे, मिडफील्ड में Bruno Fernandes, Bernardo Silva and यहाँ पर आप तो आपके पास ronaldo है एंड देन आपके पास अगर आप देखोगे तो और ऑप्शंस आ जाते ओटावियो वगैरह जैसे, एंड देन आपको पता है भाई राफेल लियाओ जैसे भी ऑप्शंस हैं। netherlands की टीम के पास भी क्वालिटी है बट आई फील यहाँ पर वो बैलेंस नहीं है डिफेंसिव एरियाज में। मुकाबला काफी टांग, मतलब आप बोलोगे यहाँ पर काफी क्लोज होगा, but I feel Portugal qualify करके जाएगी अगले राउंड में, सेमीफाइनल में जगह बनाएगी यहाँ पर portugal. उसके बाद spain वर्सेस france में I feel France are going to go through definitely and then England Croatia में मुझे लगता है यहाँ पर england क्वालिफाई करके जाएगी और सेमीफाइनल में अपनी जगह बनाएगी। तो चार टीमें हमारी जो फाइनलिस्ट होंगी वो होंगी germany, portugal, जिनके बीच खेला जाएगा पहला मुकाबला सेमीफाइनल का, and then France and England जिनके बीच खेला जाएगा यहाँ पर दूसरा मुकाबला सेमीफाइनल का। ये मेरे prediction है, देखो ये मैं नहीं कह रहा कि ये हो गई होगा, ये मेरे prediction हैं। मेरे हिसाब से germany और portugal में I feel Germany have got an upper end over Portugal. मुझे नहीं लगता कि ये portugal की टीम इतनी अच्छी है या फिर ये portugal की टीम रॉबर्टो मार्टिनेज के अंडर वो काम करके दिखा सकती है जो हमने इनसे 2016 में करते देखा था, क्योंकि इस टीम में यूनिटी की सबसे बड़ी कमी है और जब हम इस टीम का स्क्वाड रिव्यू करेंगे तो इसके बारे में हम और विस्तार से बात करेंगे। बट मेरे हिसाब से germany और portugal में Germany are going to go through and definitely यहां पर france और england में मुझे लगता है भाई france जाएगी क्वालिफाई करके फाइनल्स में, क्योंकि france यहां पर आपकी अगर आप देखोगे स्क्वाड डेप्थ के मामले में, क्वालिटी के मामले में, कंसिस्टेंसी के मामले में, हर एक चेक बॉक्स जो आपका टिक बॉक्स होता है उसको टिक करती है। एंड मुझे नहीं लगता कि england के पास वो मैनेजर मेंटालिटी, वो प्लेयर मेंटालिटी के जो इस france की टीम को बीट करके फाइनल में जगह बना पाएँगे। देन उनके पास प्लेयर्स बहुत अच्छे हैं, बट फिर भी मैं बोलूँगा यहाँ पर france के पास ज्यादा मैच विनर्स हैं, ज्यादा स्ट्रॉन्ग मेंटालिटी के प्लेयर्स हैं। तो france वर्सेस germany होगा यहाँ पर आपका फाइनल euro 2024 का, जिसमें मुझे लगता है बाजी मारेगी आपकी, मुझे लगता है, देखो ये मैं, मैं अपना prediction बोल रहा हूँ, मुझे लगता है यहाँ पर बाजी मारेगी आपकी Germany. Germany are going to win the Euro 2024 by defeating France और any team that they might face in the finals. This might not come true because ये prediction है, मैं नहीं कह रहा, ये फैक्ट्स हैं, ये एब्सोल्यूट फैक्ट्स हैं। यहाँ पर 14% लोगों ने यहाँ पर जिन्होंने ये prediction में पार्टिसिपेट किया है, उन्होंने प्रेडिक्ट किया है कि यहाँ पर 14% यहाँ पर germany के जीतने के चांस हैं। तो यहाँ पर germany जीत सकती है ये मुकाबला, ये पूरा कंपटीशन, और मेरे हिसाब से यहाँ पर germany की ये टीम वो रखती है काबिलियत के जो इस कंपटीशन को france के अगेंस्ट जीत कर ये ट्रॉफी लिफ्ट कर सकते हैं आपकी चौथी बार। बाकी ये तो मेरे prediction थे, आपके क्या prediction है वो जरूर बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। मेरे हिसाब से इस कंपटीशन का जो गोल्डन बूट विनर होगा वो होंगे आपके Kylian Mbappe. Most number of clean sheet रखने वाली टीम बनेगी मेरे हिसाब से यहाँ पर आपकी, इफ चीजें सही जाती हैं तो मोस्ट प्रोबेबली germany की टीम, मेरे हिसाब से germany की टीम के पास है वो काबिलियत। इवन france भी वो टीम बन सकती है जो कि most number of clean sheets रख सकती है। और उसके अलावा यहाँ पर सबसे ज्यादा डिसअपॉइंटिंग टीम इस पूरे कंपटीशन की मेरे हिसाब से वापस से बनेगी portugal की टीम, क्योंकि जो स्क्वाड डेप्थ उनके पास है, जितना पोटेंशियल उनके पास है, उस पोटेंशियल के मुकाब-, मुकाबले या फिर मुताबिक यहाँ पर वो परफॉर्मेंस ड्रॉप नहीं करेंगे, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आपके क्या prediction है वो जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और इस पूरे euro 2024 को और कोपा अमेरिका को हमारे साथ बैठकर एंजॉय करना मत भूलना। सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन दबा दो और सारे फुटबॉलिंग अपडेट्स के लिए और अपने सारे आपके इन्वॉल्वमेंट के लिए हमारे लाइव स्ट्रीम के ऊपर हमें फॉलो करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना। चलिए इसी साथ मैं आपसे लूँगा अलविदा, मिलता हूँ आपसे अगली video में। ध्यान रखिए तब तक अपना, और कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपके हिसाब से कौन जीतेगा euro 2024 और किसके यहाँ पर जाएगी आपके गोल्डन बूट और गोल्डन ग्लव की ट्रॉफी। बाकी बाय बाय, टेक केयर।